दोस्तों बल्प से लेकर खूबसूरत फूल बनने तक टूलिप का सफर वाकई दिल्चस्प होता है। चलिए देखते हैं ये सब कैसे होता है। सब की शुरुवात होती है। मिट्टी में गहरे दबे एक छोटे से बल्प से। मौसम बदलने के साथ बल्प से जड़े निकलने लगती हैं जो उसे मजबूती से जमीन में जमा लेती है। फिर एक ननही सी कॉमपल निकलती है जो उपर की रोशनी की और बगती है। शुरुवाती दोर में टूलिप अपना पूरा ध्यान मजबूत पत्तियां उगाने में लगाता है ताकि सूरज की रोशनी सोख सके। यही उर्जा अगले चरण में काम आती है कली बनने में। भीरे भीरे कली फ्लावर ने लगती है अपने अंदर छुपे फूपसूरत रंगों से भर जाती है। जब सही समय आता है पंखुडियां खुलने लगती है और टूलिप के बहतरीन रंग और नाजुप पैटर्न सामने आते हैं। हर एक फूल प्रकृति की कलाकारी का सबूर है। बस हो गया। बल्ब से खिले फूल तक टूलिप का सफर कुदरत के जादू की एक खूपसूरत निसाल है। अगली बार जब भी आप एक टूलिप देखें तो आपको पता चल जाएगा कि उस रंगील फूल के लिए कितनी महनत लगी होगी।